दोस्तों आज अपन बात करते हैं एक सबसे important चीज क्या कि पढ़ा हुआ याद नहीं रहता है भूल जाता हूँ पढ़ता भी हूँ लेकिन याद नहीं रहता कुछ भी ये सबसे बड़ी दिक्कत है आज की जो भी student है ध्यान रखना ये जो चीजें होती है कि मैं सर कैसे पावर कैसे बढ़ा हूँ तो आज की वीडियो में मैं आपको तीन चीजे बताऊंगा पढ़ने से पहले इन तीन चीजों पर आप कमांड कर लीजे कोई भी चीज आपको पढ़ने से नहीं रोक पाएगे और कभी भी आप पढ़ीवी चीजों को भूल नहीं पाओगे होता क्या है दोस्तों सब में ब्रेन की पावर सेम होती है किसी का ब्रेन कम नहीं होता किसी का जादा नहीं होता कोई इतना हुसियार नहीं है कोई जाजा कमजोर नहीं है बात है आपके माइंड की आपको अपने ब्रेन को ट्रेंड करना है पहली चीज सबसे पहली चीज पॉजि रहना है कैसे कि बहुत जैसे मान लो English सिंपल एक सब्ज्राइग की बात करते है English की English का लोगों में अब फोगिया होता है क्यों कjor कि उनको आज तक समझ में नहीं ऑई उन्हों अपने brain में वो चीज बिठा ली कि नहीं, English हम नहीं बोल सकते, लेकिन आपको बता दू, English सबसे simple language है, Hindi जितनी hard नहीं है, बहुत simple language है, लेकिन उन्होंने mind में set कर लिया, अपने brain को message दे दिया कि नहीं, ये अपने बस की बात नहीं है, फिर क्या होगा, ये message जब भी आपके पात आएगा, तो आप जब भी पढ़ने की कोशिश करोगे, आपका mind वहाँ से divert होने की कोशिश करेगा, तो हमेशा आपको क्या रखना है, positive attitude रखना है, कि भई हाँ, मैं कर सकता हूँ, और जो एक भूलने की क्रिया होती, एक वरदान होती है, क्योंकि कभी भी ध्यान रख है कि हाँ, यह चीज थी, कहां गई, कहां गई, तो यह चीज आप उसको याद दिलाते रहिए, आप कुछ भी नहीं बोलोगे, और जहां तक यारी पढ़ूं कैसे, तो सबसे पहले, इस पढ़ाई वाले काम में आपको क्या करना है, reading skill improve करनी है, कि जब भी आप पढ़ने ब साइड में रख दीजिए, और उसके बाद reading skill में आपको क्या करना है, कि आप जब भी पढ़ने बैठते हो, जो pen या copy जो भी लेते हो, या book से पढ़ रहे हो, तो एक simple highlighter रखिये साथ में, और चीजों को पढ़ते चलिए, वो जो reading skill होती है, वो आपको improve कराएगी sitting में, और वो आपके brain को train करेगी, कि हाँ, ये चीजें होती है, कुछ लोग क्या करते हैं, बहुत fast reading लगा लेते हैं, तो वो बार बार उन चीजों को भूलेंगे, नहीं आपको speed को ज़्यादा slow रखना है, अगर आपने speed को slow रखा, तो आपका brain क्या होगा, ठक जाएगा, और ठक जा आपने नाम सुना होगा, सौमी विवेका नंद का, उनका brain और reading skill इतनी तेज थी, वो एक दिन जब library से book लेके जाते थे, तो दूसरे दिन लाके वापस submit करा देते थे, पढ़के submit करा देते थे, और सारी चीजें उन्हें याद भी रहती थी, तो वो थी उनकी क्या reading skill थी, दूसरी चीज, concentration, आपको उन चीजों पे concentration करना होगा, उस subject की need पे उसके knowledge को gain करना है, concentration को SNA की बीच में छोड़ दिया, जब आप subject लेके बैठते हो, तो उस subject को एक बार के लिए पूरा मन लगा के जो चीजें होती है, लिख लिख के करो, उसको highlighter से करो, मन लगा के पढ़ comparison मत करो कि उसने इतना पढ़ लिया, मुझे याद नहीं हो रहा, उसे इतना याद हो रहा है, आप खुद के लिए, passion के लिए पढ़ो, knowledge के लिए पढ़ो, तो वो चीजें आपको gain होगी, आपको पढ़ने में मज़ा भी आएगा, और success भी बहुत जल्द मिलेगी, comparison से आराम से आखें बंद गर के सोचना कि भी हाँ मेरे को पढ़ना है, किसके लिए, आपका brain कभी भी दूसरों के कहने पर काम नहीं करेगा, सिर्फ आपका कहना मानेगा, ध्यान लखना, ये चीजें ध्यान लखिए, आपको सफलता जरूर मिलेगी, okay